Hello friend, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के लिए इंस्टेंट अचार की रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर कभी भी आपके घर में अचार नहीं हो और आपको अचार खाने का मन हो तो आप अपने घर पे बहुत ही आसानी से बिना झंझट के अपने घर पे बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे बनाते कैसे हैं। अचार बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है gajar, मूली, हरी मिर्च और अदरक। तो मैंने इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में मैंने सभी चीज़ों को मैंने काट लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे कोई और भी सब्जियाँ जैसे कि गोभी और लहसुन की कलियाँ भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम अचार का मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच पीली वाली सरसों ले रही हूँ, आप चाहें तो काली वाली भी ले सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच कलौंजी, एक चम्मच काली मिर्च। मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच अजवाइन और लास्ट में इसमें ऐड करेंगे धनिया सीड और सभी चीज़ों को हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे लो फ्लेम पर। और जब इसमें अच्छे से खुशबू आने लगे तो इसे हम एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेंगे और इसको पाउडर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मसाला बनके रेडी हो चुका है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे लगभग चार बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल, और इसे हम बहुत अच्छे से गर्म कर लेंगे ताकि इसका जो कड़वापन है वो निकल जाए। और जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तेल हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे अपनी सारी सब्जियां। और सब्जियों को ऐड करने के बाद इसे हम लो फ्लेम पे तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि सब्जियों में जो भी पानी है वो ड्राई हो जाए और सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट भी हो जाए। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक, इसके बाद ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम थर्टी सेकेंड के लिए ढक के छोड़ देंगे। थर्टी सेकेंड के बाद हम कवर हटा देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। ऊपर से डालेंगे हम एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, ये सिर्फ कलर के लिए ताकि देखने में अचार अच्छा लगे, और तीखे के लिए हरी मिर्च तो है ही। अब इसके बाद हम दो चम्मच हमने जो अचार का मसाला तैयार किया था ऊपर से ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
लास्ट में ऐड करेंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर, अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारा instantachar बनके रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने अचार को सर्व कर लिया है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.